Hello everyone, doctor Abha Bhalla here. मैं एक होम्योपैथिक फिजिशियन हूँ और भिलाई में मेरा क्लिनिक है और मैं पिछले चौदह साल से यहाँ प्रैक्टिस कर रही हूँ। फ्रेंड्स, मैंने बहुत सारे वीडियोस दिए अलग अलग टॉपिक पे। आज का टॉपिक भी एक रिक्वेस्टेड है। आज हम बात करेंगे कि अगर आपका बीपी लो रहता है तो आप क्या होम्योपैथिक मेडिसिन्स को यूज़ कर सकते हो। That means hypotension के अगर आप पेशेंट हो। यूजुअली हाइपोटेंशन के जो पेशेंट्स होते हैं वो फीमेल्स ज़्यादा होती हैं। आ, कम एज में यूजुअली ये देखने को मिलता है, क्योंकि लास्ट वीडियो में आपने देखा होगा मैंने बताया था हाइपरटेंशन ज़्यादा एज में यूजुअली होता है क्योंकि आर्टरीज़ की इलास्टिसिटी रिड्यूस हो जाती है, है ना। तो हाइपोटेंशन अक्सर कम एज में देखने मिलता है, फीमेल्स में देखने को मिलता है। और कौन से केसेस होते हैं जिनका बॉडी वेट कम होता है उनको, या जो पानी कम पीते हैं, या जिनको ब्लीडिंग्स ज़्यादा होती हैं, या फ्लूइड लॉस जिनकी बॉडी से अक्सर जिनको डायरिया रहता है या यूरिनेशन ज़्यादा होता है, इस टाइप के अगर केसेस होते हैं तो उनमें हम देखते हैं बीपी लो रहता है। इसके साथ अब सिम्टम्स क्या आएंगे? चक्कर लग सकता है पेशेंट को, है ना, सिर घूमने वाली फीलिंग जो है वो लग सकती है, कभी कभी नौजिया भी लगता है, जी मचलाने की भी फीलिंग आती है, बहुत थकान लगती है, ऐसा लगता है कि शरीर में ताकत ही नहीं है किसी काम को करने के लिए, एनर्जी बिल्कुल भी नहीं लगती। सीधी सी बात है, अगर आपके बॉडी में जितना ब्लड आपको रिक्वायर्ड है उतना स्पीड से फ्लो नहीं कर रहा है तो आपको ताकत लग ही नहीं सकती है, है ना। तो इस तरीके से अगर आपको फील होता है, और आजकल तो बीपी की मशीन हर घर में अवेलेबल होती ही है, और अगर आप वॉच कर रहे हो आपका बीपी लगातार वन ट्वेंटी एट्टी से कम आ रहा है अगर, तो आपको हाइपोटेंशन का प्रॉब्लम है। और इसके साथ ही अगर आपको नींद नहीं आ रही या सर भारीपन लग रहा है, सर में दर्द होना एक अलग इशू होता है और सर में हल्का भारीपन होना अलग इशू होता है, डलनेस फील होती है, आंखें ऐसी लगती हैं कि हैवी है, वजन है मेरे ऊपर और कुछ करने का मन नहीं हो रहा है, तो लगता है सोते रहे बस, इस टाइप के अगर सिम्टम्स हैं तो बीपी लो है आपका। ओके, सो ये हो गए सिम्टम्स की बात। अब इसके लिए कुछ जर्नल बातें पहले बताना चाहूँगी जो कि आप अपनाकर अपने बीपी को ठीक रख सकते हो, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो चेक करना है हमको, ब्लड टेस्ट करके देखना है क्या हमारा हीमोग्लोबिन कम है। अगर हीमोग्लोबिन कम होता है तो भी लो बीपी होने का अक्सर देखा गया है, क्योंकि प्लाज्मा उतना ज़्यादा होता है। ये सब बहुत सारे वैल्यूज़ हैं जो मैं अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाऊँ, लेकिन देखिए आपका हीमोग्लोबिन कम है क्या, या आपका कोई विटामिन का लेवल कम है क्या, ये सब थोड़ा वॉच कीजिए और अपने वाइटलिटी पे काम कीजिए, अपने वेलनेस पे काम कीजिए, ठीक है। सेकेंडली, आपको पानी अच्छे से पीना है। जो लोग अक्सर पानी कम पीते हैं उनको भी बीपी लो का इशू रहता है, तो पानी अच्छे से पीना है।
थर्डली एडिक्वेट स्लीप लीजिए, आप सोइए प्रॉपरली, अगर आपकी नींद कम होती है तो भी ये इशू देखने को मिलता है। चलिए ये सब हो गई जर्नल बातें। अब हम बात करते हैं क्या होम्योपैथिक मेडिसिन आप ले सकते हो। जर्नल कुछ ही मेडिसिन्स की बात करूंगी जिससे कि आपको क्लियर हो जाए कि कौन सी मेडिसिन आपके लिए है, और इसके अभी भी क्लियर ना हो अगर आपको तो आप मुझे मुझसे पर्सनल कंसल्टेशन ले सकते हैं, ठीक है। तो फर्स्ट मेडिसिन बताने जा रही हूँ जो मैं भी अक्सर यूज़ करती हूँ, मेरा भी बीपी लोअर साइड रहता है और मैं अक्सर इस मेडिसिन को यूज़ करती हूँ, that is China 200। China का एक और नाम है सिनकोना ऑफिशिनालिस, ठीक है। इन दोनों नाम से आपको मिल सकती है। अगर किसी को ऐसा लगे कि मुझे आ, मेरा फ्लूइड लॉस बहुत ज़्यादा हो गया है या ब्लीडिंग ज़्यादा हो गई है मेरी बॉडी से, इस टाइप के अगर सिम्टम्स रखते हैं और उसके बाद डलनेस आपको लगती है या बीपी लो लगता है, तब चाइना आपके लिए बनी है। चाइना आप आधे आधे घंटे में दो डोज तीन डोज भी ले लेते हैं ना, तो भी आपको बहुत जल्दी रिलीफ मिलता है, ऐसा लगता है ताकत आ गई शरीर में, है ना। वो सिम्टम्स तो पहले मैंने डिस्कस किए ही। तो loss of fluid, loss of blood के केसेस में चाइना इंडिकेटेड होती है ना। फीमेल्स पे अच्छा काम करती है, मेल्स पे भी करती है, किसी भी केस में बीपी लो हो तो अच्छा काम करती है। नेक्स्ट है क्रेटेगस क्यू। अगर आपकी टेंडेंसी ही है बीपी लो रहने की, है ना, तो आप as a heart tonic Crataegus Q को ज़रूर लीजिए, क्योंकि ये ज़्यादा नीचे बीपी को जाने नहीं देता, आपके हार्ट के फंक्शन को मेंटेन करता है। Okay, now third medicine is Natrum mur 200। Natrum mur 200 कब इंडिकेटेड होती है? जब आपको नमक खाने की बहुत डिज़ायर हो, है ना, होता है ना, कभी कभी मुझे भी ऐसा होता है, मुझे ऐसा इच्छा होती है बहुत सारा नमक मैं एक्सेस सॉल्ट डाल के खा लूँ, है ना, और सिर दर्द जो है होता है, और जो धूप होती है वो अनबियरेबल हो, वो सहन ना हो बिल्कुल भी, ऐसे केसेस में नैट्रम म्योर 200, क्योंकि देखो धूप पड़ेगी हमारे ऊपर तो फिर से हमें फ्लूइड लॉस होगा, है ना, पसीना ज़्यादा आएगा और हमारा बीपी कम होगा, तो नैट्रम म्योर का पेशेंट जो होता है उसे बियर नहीं कर पाता। नमक खाने की इच्छा होती, नमक अपने साथ वाटर लेकर के जाता तो उनको बीपी थोड़ा ठीक लगता है, इसीलिए ऐसे केसेस में नैट्रम म्योर देना है, ठीक है। एक और मेडिसिन है कालीफॉस 200। कालीफॉस देखिए मेंटल रिलैक्सेशन के लिए बहुत अच्छा है। अगर आपको किसी टेंशन वगैरह के कारण या स्ट्रेस है आपको या नींद पूरी नहीं हो रही है तो आप general as a general medicine Kali phos 200X ले सकते हो, ठीक है। एक और बहुत इम्पॉर्टेंट मेडिसिन आपको बता रही हूँ, that is Viscum album. Viscum album ना तब इंडिकेटेड होता है जब ऐसा लगता है आपका आपका सिर और बॉडी ना जैसे निचुड़ गई हो एकदम, बिल्कुल ताकत नहीं है आपकी बॉडी में और निचोड़ लिया, किसी ने स्क्वीज़ आउट कर लिया, ऐसी सेंसेशन जब आपको होती है तब आप विस्कम एल्बम ले सकते हो। इसके अलावा एक और बायोकेमिक मेडिसिन है जिसे आप जर्नली ले सकते हो, जिससे बीपी मेंटेन रहेगा, that is biochemic number twenty seven, है ना, लैक ऑफ वाइटलिटी का नंबर होता है, या ट्वेंटी एट भी आप यूज़ कर सकते हो, जनरल टॉनिक होता है। उसको भी अगर आप कुछ दिन तक लगातार लोगे तो भी आपको वेलबीइंग का फीलिंग होगा। या ऐसा होता है कभी हम बाहर जा रहे हैं, हमें डर है कि शादी वादी में जा रहे हैं या किसी फंक्शन में जा रहे हैं तो हमारा बीपी लो ना हो, हमें अच्छा लगे, हमें एनर्जेटिक फील हो, तो आप इन दोनों बायोकेमिक में से किसी एक को ले सकते हो, जिससे कि आपके अंदर एनर्जी होगी, बीपी लो लोअर साइड नहीं जाएगा। ठीक है, तो मेरे ख्याल से मैंने मेडिसिन्स को अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया। अगर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछ सकते हैं कि जो भी आपको इशू हो आप वो क्वेश्चन रेज कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली बताऊंगी। और हाँ, जिस टॉपिक पे आगे आप फर्दर इन्फॉर्मेशन चाहते हैं वो भी आप मुझसे ज़रूर शेयर कीजिए, मैं ज़रूर आपको नॉलेज दूंगी उसके बारे में। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए, किसी ना किसी के काम ज़रूर आएगा, इसलिए शेयर भी कर दीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को हिट करना मत भूलिए। ठीक है, तो मैं हर हफ्ते आपके लिए ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो लेकर आती रहूँगी। मिलते हैं बहुत जल्दी एक नए वीडियो में, तब तक स्टे हेल्दी स्टे फिट।